हेलो एब्रीबॉन वेल्कम टू क्लास स्रीस और आज के इस वीडियो में हम जिस कॉशन को सौल कने जा रहे हैं वह कॉशन है इफ 5 ताइम्स फिफ्ट टम अफ एप इस एक्वल तू 8 ताइम्स इट्थ टम शोड़ाट इट्स 13 टम इस 0 करते जो 5 ताइम्स जो फिफ्ट टम अगर फिफ्ट टम को आप 5 ताइम्स मैल्टिप्लाइ कर देंगे वह एक्वल होता है किससे 8 ताइम्स इट तम्स से एक्वल हो जाता है तो अपनों क्या प्रूव करना है प्रूव डैट 13 टम अफ दिस सीरीज इस 0 जो टी 13 है वो 0 निकलना चाहिए अपनको प्रूव करना है ठीक है तो हम सबसे बहुत अंस मैं लिखेंगे let the first term be A and common difference be D ठीक है यह ध्यान रखना है अब हम लिखेंगे according to question हम लिखेंगे if 5 times of the 5th term 5th term ठीक है is equal to 8 times the 8th term ठीक है यहा तक समझ में आ गया 5 times of 5th term is equal to 8 times of 8th term ठीक है तो यह 5 as it is आएगा T5 can also be written as A plus 4D ठीक है और यह 8 into 8th term can also be written as A plus 7D जो कि यह AP series है त्यान रखना यह AP series है GP नहीं है GP होजा तो A to the power of 4 आता और इधर इधर आता A to the power of 7 ठीक है तो basically यह आगे हो जाएगा multiply करेंगे 5a plus 5 4s are 20D is equal to 8a plus 8 7s are 56D ठीक है और और आगे simplify करेंगे तो यह हो जाएगा 8a minus 5a is equal to 56D minus 20D ठीक है common terms ले लिए है तो यह हो जाएगा 56D minus 20D 36D ठीक है अब हम इसको ऐसे भी लिख सकते है यह हो जाएगा basically आपका 3a plus 36D is equal to 0 ठीक है अब कि लिखिए प्लिफ जे ए्सिंग है प्लिफ इस स्वेड एंस रूओ चैंड चाहने कि नरेरा ही जाज जाजा प्तल बश्कार ओनादी को कि टारी सम्स्टा उना जरुट आप श्ट रिए जाजाब्रट नना भी याज को शुदाना जाजा जाजा एंग जाना जाए पो शुदार लिए, हम्हाजा भाह्ता औरे संद्टार जाजा हुआ है